Hello everyone, welcome to my channel देखे friends, आज मैं आपको तीन कलर से बहुत ही प्यारा बिल्कुल फ्लावर शेप का डिजाइन बनाना सिखाऊंगी इसके लिए देखे friends मैंने तीन कलर लिए हैं आप इसको और ज्यादा कलर भी लगा सकते हो इसमें और टू कलर से भी आप इसे बना सकते हो यह देखे इसके लिए friends मैंने नो नंबर की निडल्स का यहाँ पर यूज किया है और यह देखे मेरे पास इतनी पतली उंती पुरानी तो इसको मैंने डबल किया है तो friends चलते हैं डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं अगर इडिजाइन आपको पसंद आए तो प्लीज इसे लाइक कर लिजिए चैनल पर नई हो तो सब्सक्राइब कर लिजिए बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लिजिए ताकि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले 10 सबसे पहले फ्रेंड्स हम से फंदे डौरैंगे हैं इसमें डाल लिजिए ये देखिए, एक हमने डाल लिया, दो, तीन, चाल, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, इसी तरीके से फ्रेंड्स हम इसमें फंदे डाल लेंगे, फिर हम अपना डिजाइन स्टार्ट करेंगे ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें मैंने 21 फंदे डाल लिये हैं, तो अब देखिए, आप गर आपको बड़ा बनाना है, तो आप ऐसे ही बनेगा, बिल्कुल बनाने का तरीका सेम रहेगा, ये देखिए, आज मैं आपको 21 फंदे से बताऊंगे, फस्ट वाला हम बना लेंगे, यहां से मैं इसमें, जो भी हम कली में कलर लगाएंगे, वो हम यहां से लगा लेंगे, देखिए, इसको थोड़ा सा इसे दबाके, पका कर लीजिए, या इसकी आप नोट लगा लीजिए, ये देखिए, अंदर का गिनेंगे, एक हमारा किनारे का है, चार फंदे हमने बना लिए, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, 16, 17, 18, और 19, और एक फंदा मैं पीछे छोड़ तूँगी, हम यहीं से पलट जाएंगे, जहान से देखिएगा, इस रो को भी हम, इस साइड से हमारी सीधे साइड बनेंगे, ऐसा है, उल्टा उल्टा बनाके, इस रो को हम कंप्लेट करेंगे, बहुत ही प्यारा डिजाइन है, और बनाने में बहुत ही आसान है, इस साइड से एक फंदे को हम उतार देंगे, इस साइड करके ऐसे टाइट हो जाएगा, हमारे बार बार में रूज नहीं होगा, एक फंदा हमने इस साइड से उतार लिया, अब देखिए, दोलो साइड से हम, एक इस साइड से उतारेंगे, और पिछे फंदा हम छोड़ देंगे, यह देखिए, और हम यहीं से वापस से मुड़ जाएंगे, और राइट साइड से, जहां तक फ्रेंड समरे फंदे उतार रखे हैं, उसके पिछे पिछे हम बनाएंगे, उन फंदों को नहीं बनाएंगे, नहीं तो हमारी कली की शेप खराब हो जाएगे, इस चीज़ का आप द्यान रखिएगा, छोड़े वापन्दे आपको अलग से दिखाई देंगे, यहीं तक हम बनाएंगे, यह फंदा आपने पिछली बार छोड़ दी, उतार दिया था, अब देखिए, अब इस साइड से बना लेंगे, इस साइड से ऐसे ही उतार देंगे, यह देखिए, तो दोनों साइड से फ्रेंड्स, एक एक फंदा छोड़ते हम बिल्कुल बीच सेंटर में आ जाएंगे, एक बार और देख लेजिए, फिर में इसको थोड़ा सा बना के फिर दिखाऊंगे, बिल्कुल सेम इसी तरीके से आपने बनाना है, दोनों साइड से एक एक फंदा छोड़ना है, इस साइड से हम छोड़ देंगे, और इस साइ सेंटर में हम आ जाएंगे, तब तक मैं इसको इसी तरीके से बना लेते हूँ, यह देखिए, दोनों साइड से एक एक फंदा छोड़ते हुए, हम बिल्कुल बीच सेंटर में आ गई हैं, इस देखिए, इस फंदे को भी हम इस साइड ले लेंगे, और देखिए, एक, दो, तेम, चार, पाँच, दस फंदे में रहे हैं, इस साइड हो गई, तो देखिए, इस फंदे को हम यहां से इसमें देखिए, और यह सारे सीधी साइड से, सीधी साइड से फ्रेंड से हम इस साइड में आएंगे, क्योंकि हमारा यह वाला थ्रेड है, और हम सीधा बनाएंगे तो हमारे डिजाइन भी खराब नहीं होगा, यह देखिए, यह सारे इफंदे हम यह दस फंदे बना लेंगे, ध्यान से देखिए, आप देखिए, इस फंदे को हम पीछे कर देंगे, और पीछे से यह फंदा क्रोज करके लेके आएंगे, आपके, ऐसे क्रोज कर लेंगे, ऐसे, तो हमारा पीच में यहाँ पे गैब नहीं आएगा, यह देखिए, इस तरीके से आपके, उसकी शेप आएगे, आप पलट लेंगे, ध्यान से देखिए, इसको हम उर्टा ही बनाएंगे, यहाँ से इसको ऐसे कर लेंगे, और देखिए, एक, दो, तीन, चाल, पाच, छे, साथ, आठ, नो, नो फंदे बनाएंगे, एक फंदा हम यह पीछे छोड़ देंगे, इस साइड से, फिर हम ऐसे बनाएंगे, ध्यान से देखिए, इसको पिछे करेंगे, पिछे से, आगे लेके आएंगे, और इसको हम उल्टा बना देंगे, फिर से पिलट लेंगे, एक बार फिर से देखिए, आप देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, यहां एक फिर से छोड़ देंगे, यह एक के फंदे, फ्रेंट्स, छोड़ते हुए, हम उपर की तरफ आएंगे, इसी तरीके से हम यह बाकी के फंदे भी छोड़ लेते हैं, यह देखिए, इसको क्रॉट करके, आगे लेके आएंगे, और आगे से हम इसको बना देंगे, यह देखिए, इसी तरीके से फ्रेंट्स में यह सारे फंदे उपर तक छोड़ लेते हुँ, दो फंदे मेरे बच जाएंगे, यहाँ पर एक यह किनारे बाला और एक यह, तब तक मैं सारे फंदे इसी परकार से छोड़ लेती हुँ, आप इनको ऐसे ही बना लेजिए, यह देखिए, तो मैं इसे पूरा कर लेती हुँ, फिर मैं आपको आगे का बताऊंगे, यह देखिए, दो फंदे मेरे बचे हुए हैं, एक किनारे का, यहाँ तक मैंने फंदे छोड़ दिये, लास्ट का फंदा देखिए, फिर से मैं आपको दिखाऊंगे, ताकि फ्रेंट्स, बिगनर्स को कोई प्रोब्लम ना आए बनाने में, यह देखिए, इसको हम बना लेंगे, इसको आप क्रोस करना मत बोलिएगा, देखिए, हम जब ऐसे क्रोस करते हैं, तो कैसे हमारा ही सुई की तरह सिलता जाएगा, और बिल्कुल भी यहां पे गैप नहीं बनेगा, ऐसे हम करेंगे, तो देखिए, उपर से यह आ जाएगा, यह फंदाइक हमने फिर से छोड़ दिया, यह देखिए, इसको हम उटा बना लेंगे, इसको ऐसे करेंगे, और फिर से हम इसको क्रोस कर लेंगे, यह देखिए, हमने सारे फंदे यह छोड़ दिये हैं, यह आप देख सकते हो, यहां से सारे फंदे हमने छोड़ दिये हैं, इस तरह से हमारे कली की शेप आएगी, आप देखिए, जैसे फंदे हमने छोड़ देखिए, अब वापस हम उपर से ले एक बना लिया, ऐसे क्रोस करेंगे, एक हमने, यह हमारा था, एक हम इसमें और ले लेंगे, यह देखिए, फिर से हम फंदा क्रोस कर लेंगे, यह देखिए, यह हमने इसमें एड कर लिया, फिर से देखिए, क्रोस करना मत भूलिएगा, यह देखिए, दो हमारे थे, एक हम आगे से, एक एक ही एड करना है, और देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको बीच में गैप लगे, तो ऐसे गैप भरने के लिए फंदा उठाएए, और इसके साथ आप दो का एक कर दीजिए, और यहीं से हम वापस मुड जाएंगे, एक वार और दिखाऊंगी, फिर मनीचे तक सारे फंदे आपको मैं यह, इसमें एड करके फिर दिखाऊंगी, फिर से हम क्रोस कर लेंगे, और किनारे वाला फंदा हम बना देंगे, यह देखिए, कली हमारे अंदर की तरफ मुड पना के दिखाऊंगी, तीन फंदे हमारे पास यह होगे, अब यह आगे से लेंगे, इस से पहले देखिए फ्रेंड्स, बीच में से एक फंदा उठाएंगे, गैप खतम करेंगे, और ज्यादा अगर आपको गैप लगे, तो आप दो फंदे भी आप ऐसे बीच में से उठा सकते हो, लेकिन फिर आपको तीन का एक करना पड़ेगा, कोई भी फंदा हमारा यहाँ पे बढ़ना नहीं, चाहिए उतने ही हमारे फंदे होंगे, दो फंदे उठाओगे, तो तीन फंदों का आप एक करिएगा, और एक फंदा उठाओ तो दो का एक करिएगा, यह देखिए, इसी तरीके से फ्रेंड्स मैं यह बाकी के फंदे भी सारे ही, एक एक करके इसमें एड़ कर लूँगे, फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगे, यह देखिए, यह फंदे भी इसी तरीके से यहाँ तक मैं इसमें एड़ करूँगे, पांच फंदे और बचे ह हुए हैं और ये बीच का गैप हम इसी तरीके से बरते जाएंगे तो मैं इसे पुरा कर लेती हूँ यहां तक फिर मैं आपको आगे का दिखाऊंगे यह देखिए यह लास्ट का फंदा बच्चा हुआ फ्रेंड्स मेरा यह सारे फंदे मैंने देखिए इस तरीके से इसमें य लुक आई है और जो बीच का फंदा उठाया है इसकी भी देखिए एक चेंसी बनती जाएगी जो कि भोती फिनिशिंग के साथ ही हमारा बनके कम्प्लीट होगा तो देखिए लास्ट बंदा हम इसमें आप एड़ करेंगे एक, दो, तीन, चाल, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और ये दस उससे पहले देखिए फिर से हम फ्रेंड्स अपना गैप खतम करेंगे इसमें 20 फंदे थे हमारे बीच में एक फंद ये हमने आउटलाइन का किनारे का लिया था तो हमारे देखिए हाफ जो फंदे हमने किये थे वो एक बार तो फ्रेंड्स हमने सारे नीचे से उपर तक गए थे छोड़ते हुए ये नीचे जोकली बनाई थी और फिर हम उपर से नीचे की तरफ आई है कि कई बार क्या उत्ता फ्रेंड्स आप पूरी वीडियो नहीं देखते थोड़ा सा देख ले तो कि एक एक फंदा छोड़ा है और फिर ये दुबारे का जो हमने प्रोसिस किया है ये बीच का मिस हो जाता कोई पार्ट तो इसलिए फिर वो शेप अच्छी नह पीडिजाइन देखो किसी का भी देखो वीडियो को आप अच्छे से पूरा देखा करो यह देखिए यह हमारे नीचे कली बन की ओपर फ्लावर भी इसी कलर का हमारा यह बन गया अब देखिए हम क्या करेंगे हमारे कंप्लीट हो गया तो जैसी फ्रेंड्स हमने यह आउट पारे फंदे जिस कलर से भी आपने फंदे डाले थे आउट लाइन लगाई है उसी कलर से आप यह नीचे तक बना लेजिए अगर इसके बीच में भी आपको फ्रेंड्स फ्लावर और कली के बीच में भी अगर आपको गैप लगेगा तो आप बीच में से ऐसा फंदा उठाके और यह गैप खतम करिएगा कहीं पे भी किसी डिजाइन में भी अगर आपको बीच में गैप लगे तो ऐसा फंदा उठाने से हमारा गैप खतम हो जाता है और हमारा प्रोजेक्ट बहुत ही सफाई के साथ बनके कम्प्लीट होता है यह देखिए इस रो में हम सारे फंदे बना लेंगे सिद्य साइड से भी मैं इसे बना के कम्प्लीट करूँगी एक कली फ्रेंड से हमारी बनके बिल्कुल कम्प्लीट हो गई है यह देखिए पूरी हमारी यह बनके कम्प्लीट हो गई है अब देखिए अब दूसरी के कली के हमने फ्रेंड उसी तरीके से हमने इसमें स्टार्टिंग करनी है देखिए अगर आपको यही कलर लगाना है तो आप इसी कलर से लगाई है मैं यहाँ पर आपको दूसरा कलर लगा के दिखाऊंगे देखिए एक फंदा हम इससे बना लेंगे आगे का फंदा हम है यहाँ पर दूसरा कलर लगाऊंगे द्यान से देखिए इसको हम ऐसे दबा लेंगे थोड़ा सा और यह देखिए एक हमारा ये हो गया, किनारे का, तीन हमारे ये हो गया, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, और उनिस फंद्रे बनाएंगे, एक फंद्र हम पीछे छोड़ देंगे, और यहीं से हम पलट जाएंगे, सीधी साइड से इस रोकों मैं बना के कंप्लीट करूँए, यह देखिए, इस साइड से हम इसको ऐसे टाइट करके, हम इसे फिर से बना देंगे, यह देखिए, इस कलर में, इसमें हमने एक फंदा पीछे छोड़ दिया, और अपना कलर इसमें चेंज कर लिया, आप देखिए, जैसे हमने फ्रेंड से निचे बनाया है, बिल्कुल सेम हम उसी तरीके से इसको बनाएंगे, तो ध्यान से देखिए एक बार, दूसरी कली की हमने स्टार्टिंग कर दी, इसको हम उतार लेंगे, एक साइड से हम यह उतारेंगे, और दूसरी साइड से हम यह बनाएंगे और यह देखें फ्रेंड्स जो इक ग्रीन वाला है हमारा अगर आपको इसकली के बाद लगाना है आप यहां से काट सकते हो और नहीं तो आप इसको ऐसे उपर करिएगा यह बैक साइड से उपर ऐसे साथ साथ हमारा उपर चलेगा और देखिए इस साइड हमने एक फंदा उतार लिया जैसे हमने पहले बनाया था और पीछे हम एक फंदा उस साइड छोड़ देंगे दोनों साइड से हमारा एक एक फंदा कम होता जाएगा लास्ट में हमारे हाफ हाफ फंदे हो जाएगे एक फंदा यह छोड़ दिया और यहीं से मुड़ जाएगे जैसे फ्रेंड हमने नीचे बनाई थी यहाँ पे हमने यह देखिए यह शेप हमारे यहाँ पे हमारा बीच में फंदे दसी साइड रह गये थे किनारे वाले को छोड़ के और फिर हमने यह सीधी साइड से बना के हम यहाँ पे आ गये थे और फिर एक एक फंदा हमने छोड़ते हुए नीचे वाला फ्लावर बनाया फिर यह उपर वाला फ्लावर बनाया हमने एक एक फंदा एड़ करते हुए और फिर हमने सारे यह आउ को दिखाऊंगी कि बनने के बाद ये कैसा लगेगा तो आप भी बना लीजे मैं भी से complete कर लेती हूं यह देखे फ्रेंड्स मैंने से complete कर लिया है छे कली में बनके एक complete हुआ है तीन एक कलर की हैं और तीन एक कलर की हैं आप अपनी पसंद से इसमें color contrast लगाएगा बहुत ही की लुक आएगी तो फ्रेंड्स आपको डिजाइन कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताईए पसंद आया हो तो प्लीज से like कर लीजिए चैनल पे नए हो तो subscribe कर लीजिए बैल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी नए वीडियो का notification आपको सबसे पहले मिले तो मिलते है फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में नए डिजाइन के साथ थैंक यू